हमें बनाना है पानी वाली मिर्ची। तो पानी वाली मिर्ची बनाने के लिए मैंने मिर्ची ली है, ये मैंने लिया है पानी एक किलो। इस टाइम मैंने पानी लिया था। तो पानी को मैंने गैस पे चढ़ा दिया है। पानी को गुनगुना करना है, गर्म नहीं करना है, आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है। और अब ये गुनगुना हो चुका है पानी, तो पानी में डाल देना है मिर्चियों को। और अगर आप इस तरीके से मिर्ची, पानी वाली मिर्ची बनाकर खाएंगे तो आपकी हेल्थ के साथ साथ ये आपको टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा लगेंगी। और इस टाइम मैंने जो मोटी वाली तीखी वाली मिर्ची होती है वो ली है। मार्केट में दो टाइप की मिर्ची आती है, एक बिना तीखी वाली और और एक तीखी वाली। तो इस टाइम मैंने तीखी वाली मिर्ची का यूज़ किया है। पूरी मिर्चियों का आप देख सकते हैं डाल दिया। तो इसको दो मिनट के लिए गैस पे धीमी आंच पे सेकना है, इस तरीके से पका लेना है ताकि जो मिर्ची हैं उसके अंदर अच्छी तरीके से पानी में डिप हो सके और मिर्ची जो है वो थोड़ी सी गल भी सके। तो इस तरीके से पानी में रख देना है। और ये अब इनको हो चुके हैं दो मिनट, तो अब इनको गैस को बंद करके इसको बाहर निकाल लेंगे मिर्चियों को। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने बाहर निकाल लिया है। तो अब इसको दस मिनट के लिए पानी में रखेंगे मिर्चियों को, ताकि जो मिर्ची के अंदर अच्छी तरीके से पानी जा सके और जो मिर्ची का कड़वापन है वो भी सही हो सके। तो दस मिनट हो चुके हैं। दस मिनट के बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से इसका कड़वापन निकल चुका है सभी मिर्चियों का। तो ये मैंने लिए हैं कुछ सामग्री। तो इस टाइम मैंने लिए नमक, राई और सौंफ। ये मैंने एक एक कटोरी लिए मा, माप से। तो इसको मैंने मिक्सी जार लिया है। तो सबसे पहले राई को पीस लेना है। और इस टाइम मैंने छोटी वाली राई ली, आप ये भी देख सकते हैं। तो अब इसको ढक्कन लगाकर पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से इसको पीस लेना है और ये पिस चुकी है। आप देख सकते हैं इस तरीके से इसका फाइन बैटर बना लेना है। थोड़ा सा इसको बारीक दरदरा भी रखना है। तो अब इसको कटोरी में निकाल लेंगे इस तरीके से। और ये मैंने फिर से देख सकते हैं लिया है जार, इसमें मैंने डाली है सौंफ। तो सौंफ को भी पीस लेंगे। आप देख सकते हैं सौंफ भी मैंने पीस ली है। तो इसको मैंने डाल दिया और ये मैंने तीनों ही चीज़ें आप देख सकते हैं ले ली है। ये मैंने मिर्चियों को भी पानी से निकाल लिया है और इसका पानी मिर्चियों का आपको फेंकना नहीं है, इसका बाद में यूज़ करेंगे। तो जो मिर्चियाँ हैं उसके अंदर जो मस इसको सबसे पहले तो कट कर लेंगे और इसके अंदर मसाला फिल करेंगे फिर। तो सभी मिर्चियों को इस तरीके से कट कर लेना है, ये आराम से कट हो जाएंगे इस तरीके से। और जो इनके अंदर बीज होते हैं उसको भी निकाल लेना है। तो इस तरीके की सभी को मैंने आप देख सकते हैं कट कर लिया और अंदर के बीज को निकाल लिया है। अब बचाया था मैंने वो भी नॉर्मल टेम्परेचर में हो चुका है, आप देख सकते हैं। और इस पानी को फेंकना नहीं है, इसमें अब मसाले डाल देना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इसमें मैंने पूरी राई डाल दी है जो पिसी हुई राई थी। और ये मैंने नमक लिया, नमक को डाल देना है। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो, तो नमक डाल देंगे अब इसमें।
और अब इसमें सौंफ डाल देना है, सौंफ का जो पाउडर बनाया था वो, और अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इस तरीके से आप पानी वाली मिर्च बनाएंगे और ये हेल्दी भी रहेगी क्योंकि इसमें ऑयल का भी यूज़ नहीं हुआ है इस Acahar में। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें मिर्चियाँ भी डाल दी है। तो इस तरीके से आप एक से डेढ़ दिन के लिए रखेंगे मिर्चियों को तो और भी खट्टी हो जाएंगी और और भी टेस्टी लगेंगी। तो मैंने सर्व भी कर लिया इनको, इनके ऊपर मैंने थोड़ा सा पानी डाला इस तरीके से। तो हमारी सिंपल तरीके से ये मिर्ची बनाने की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके बताएं और इस रेसिपी को एक बार घर पे आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.